फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं हम अपने YouTube channel Hind Study Points पर। आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो ट्रिपल सी का एग्ज़ाम देने वाले हैं या देने जा रहे हैं, क्योंकि आज मैं हाजिर हुआ हूं आपके वो क्वेश्चंस लेकर जो हर मंथ ट्रिपल सी के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, with example, with proof and अगर हम बात करें उसके डिस्क्रिप्शन की तो वो भी आपको बताने वाला हूं कि ये क्वेश्चन सही कैसे होगा। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, has a limitation that can only information to it but can not और मॉडिफाई इट। इसका सही और राइट आंसर होगा सी डी रोम, क्योंकि ऐसी कौन सी डिवाइस है जो मॉडिफाई नहीं की जा सकती। तो आपको मालूम होना चाहिए सी डी रोम में आप डाटा केवल एक बार स्टोर कर सकते हैं, उसके बाद डाटा स्टोर नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूनिक्स एकल उपयोगकर्ता ऑपरेटिंग सिस्टम है और विंडो सेवन में बहु उपयोगकर्ता ऑपरेटिंग सिस्टम है। सीधी सीधी अगर हम बात करें यूनिक्स उपयोगकर्ता, यानी अगर हम बात करें यूनिक्स और ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ की, विंडोज़ और यूनिक्स ये दोनों ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर एक साथ कई यूज़र काम कर सकते हैं। यानी विंडोज़ भी मल्टी यूज़र है एंड यूनिक्स भी मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसीलिए इसका सही आंसर फॉल्स होगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है क्या यूनिक्स एकल उपयोगकर्ता ऑपरेटिंग सिस्टम है? नहीं। Next question, key is used for save as, यानी कि सेव एज की शॉर्टकट कीज क्या है। libre office writer हम ओपन करते हैं, हम अपने कंप्यूटर पर जाते हैं, यहाँ हम libre office writer की क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों। आजकल एम एस वर्ड के क्वेश्चन अब नहीं आते, ट्रिपल सी में लिब्रे ऑफिस के क्वेश्चन आते हैं। तो हमने libre office writer खोलने की कोशिश की है। अभी देखिए जस्ट आपके सामने libre office writer खुलकर आने वाला है। ये देखिए दोस्तों, libre office writer ओपन हो चुका है। यहाँ पर हम करके देखते हैं लिब्रे ऑफिस में क्या वाकई सेव एज होता है या नहीं। तो एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व शॉर्टकट की हुआ करती थी, बट अब है control shift S. Control shift S से सेव एज का ऑप्शन ओपन होता है। तो इसका सही राइट आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, what is a firewall? What is a firewall, यानी फायरवॉल क्या है? तो फायरवॉल कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है? नहीं, कंप्यूटर को सुरक्षा प्रदान करता है। फायरवॉल एक ऐसा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, एक ऐसा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का कॉम्बिनेशन है जो हमारे कंप्यूटर को सुरक्षा प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर होगा B. Next question, formula start करने से पहले आपको मालूम होगा दोस्तों, फार्मूला एक्सेल में हो या libre office calc में हो या लोटस में हो, किसी भी स्प्रेडशीट प्रोग्राम में हो, फार्मूला स्टार्ट करते हैं हम इक्वल से। फॉर एग्जांपल हमने एक्सेल खोल लिया है और एक्सेल में हमें अगर कोई फार्मूला लगाना हो तो सबसे पहले हम इक्वल टेन प्लस टू, ये देखिए ट्वेल्व हो गया। बट ट्वेल्व तब होगा जब आप इक्वल लगाओगे। इक्वल नहीं लगाया आपने, एंटर किया, देखिए वैसे कि वैसा ही रहा। ये फार्मूला तब बनेगा जब आप इक्वल लगाते हो। तो ये शर्त है पहली, इक्वल लगाना आपको पड़ेगा। तो इसका सही आंसर होगा A. Next question, punch card का आविष्कार किसने किया? ये दोस्तों क्वेश्चन आता है, पिछली बार भी आया था, हरमन होलेरिथ। इसका सही आंसर होगा पंच कार्ड इन्हीं ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वैलिड स्प्रेडशीट फंक्शन नहीं है? यानी कि हम बात करेंगे इसमें, इनमें से वैलिड स्प्रेडशीट फंक्शन नहीं है, यानी फंक्शन सम फंक्शन होता है, एबीजी फंक्शन नहीं होता, क्योंकि एबीजी का फुल फॉर्म आता है। यहाँ देखिए आपको हम बताते हैं, करके दिखाते हैं इसमें। आप जाइए यहाँ पर ऑटोसम पर और यहाँ देखिए एवरेज के लिए आपको एक पूरा formula A A B E R A G E formula function दिया गया है। तो यहाँ पर एवरेज का पूरा फंक्शन इस टाइप से लिखा गया होगा। तो यहाँ पर इसका ये राइट आंसर नहीं होगा क्योंकि ये ए बी जी पूरा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये फार्मूला अधूरा है। निम्न में से कौन सा ट्विटर का पुराना नाम है? तो ट्विटर का पुराना नाम जो है वो स्टेटस था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेज़ॉन के फाउंडर, इस वक्त अमेज़ॉन वेबसाइट सबसे पॉपुलर वेबसाइट हो चुकी है शॉपिंग की दुनिया की, और इस वक्त के सबसे अमीर आदमी भी इस कंपनी के फाउंडर हैं जनाब जेफ बेजोस। ये राइट आंसर है, अमेज़ॉन के फाउंडर हैं जेफ बेजोस और ये दुनिया के सबसे अमीर आदमी भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, libre office में सेव एज की डिफ़ॉल्ट लोकेशन क्या होती है? तो आपको अभी मैंने सेव एज खोल के दिखाया था, कंट्रोल शिफ्ट एस। यहाँ पर आप देखें डिफ़ॉल्ट में हमारा जो डॉक्यूमेंट सेव हो रहा है वो डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में हो रहा है। यही पूछने की कोशिश की गई है इस क्वेश्चन में। हाँ, अगर आप बदलना चाहें तो आप कहीं भी बदल सकते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट से डॉक्यूमेंट का फोल्डर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रोबोट में किस तरह की बुद्धि का काम इस इस्तेमाल किया गया? फॉर एग्जांपल आपको हमने या हमने आपने सबने रोबोट फिल्म भी देखी होगी, रोबोट के बारे में सुना होगा, हो सकता है कुछ दोस्तों ने देखा भी हो। रोबोट जो है वो कंप्यूटरीकृत इंटेलिजेंस का यूज़ करता है और ये वो इंटेलिजेंस होती है जिसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की अगर हम बात करें तो वो इंटेलिजेंस जो मानव निर्मित होती है, इसको कृत्रिम बुद्धि भी कहते हैं। इस अगर आपके क्वेश्चन में कृत्रिम बुद्धि का यूज़ किया जाए तो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उमंग ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उमंग ऐप जो है एनपीसीआई द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लाइनेक्स एक डाटाबेस मैनेजमेंट प्रणाली है? नहीं, लाइनेक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्यूआर कोड कहाँ पर इस्तेमाल होता है? आपको मालूम होगा दोस्तों, क्यूआर कोड से हम पेमेंट भी करते हैं स्कैन करके। आपको एक दुकान पे गए आप, वहाँ पर आपको पेमेंट करना हो तो आप अपने मोबाइल से भी उनका कोड इस्तेमाल कर सकते हैं पेमेंट ट्रांसफ़र करने के लिए। दूसरा है अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए, यस वेरिफिकेशन के लिए भी हम कर सकते हैं। तो किसी भी डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन करना हो या पेमेंट ट्रांसफ़र करना हो, आप क्यूआर कोड का यूज करते हैं। क्यूआर कोड क्या होता है दरअसल आपको पता होना चाहिए। क्यूआर कोड अगर आपको नहीं पता है तो आपको मैं बताता हूँ क्यूआर कोड किसे कहते हैं। गूगल पर गए हम लोग, क्यूआर कोड जिस जो काली काली पट्टियाँ आपने देखी होंगी, ये क्यूआर कोड होता है दोस्तों, जो आधार कार्ड वगैरह पे आपके रहता है उसको हम क्यूआर कोड कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए दोस्तों क्यूआर कोड का फ़ोटो भी हमारे सामने खुलकर आ गया है। इस चीज़ को हम क्यूआर कोड कहते हैं। ये जो क्यूआर कोड है इसी से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो ए बी दोनों इस काम को कर सकते हैं, इसलिए ये वाला राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट अलाइनमेंट करने के लिए एम एस वर्ड, एक्सेल या कहीं भी आप खोल लीजिए, आप जब लिखते हैं तो आपका जो लिखा हुआ मैटर आता है वो बाय डिफ़ॉल्ट से लेफ्ट साइड में आता है। मान लीजिए हमने लिखा यहाँ पर हिंद, अब आप देख रहे हैं ये लेफ्ट साइड से है, अगर इसको राइट साइड में करना हो तो कंट्रोल आर करेंगे, ये राइट साइड में हो गया, तो इसका सही आंसर कंट्रोल आर होगा। Next question, B C D, B C D क्या है? तो बी सी डी एक वेट कोड होता है, इसको हम इसीलिए ट्रू मानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूपीआई को दिन में कितने घंटे यूज कर सकते हैं? यानी सीधे-सीधे हम बात करें तो आप अपने मोबाइल का यूज़ करते हुए फ़ोन पे हो, पेटीएम हो, गूगल पे हो या इस जैसे भीम ऐप हो, इनसे आप कब कब बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हो, उनका यूज कब कर सकते हो? तो आपको मालूम होगा ये चौबीसों घंटे काम करते हैं, इनकी कभी छुट्टी नहीं होती, ये कभी भी काम कर सकते हैं। आप रात में भी, दिन में भी, कभी भी फ़ोन पे से पैसा भेज भी सकते हैं, प्राप्त भी कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा 24। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मोबाइल आईओएस मॉडल पर वर्क करता है? तो आपको मालूम होगा आईओएस जो है वो एप्पल ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्पल के मोबाइलों में आईओएस वर्क करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, लिंकर कंपाइलर का भाग नहीं है? यस, बेशक लिंकर कंपाइलर से थोड़ा सा अलग होता है। ईमेल आईडी किससे मिलकर बनी होती है? आपको मालूम होना चाहिए। User name and domain name, इन दोनों को मिलकर यूज़र आईडी बनाई जाती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा पहला user ID at the rate domain name, यानी कि आपकी ईमेल आईडी है आपका नाम at the rate Gmail dot com. Right answer है A. Next question, E I E D I is related to what, यानी ई डी आई किससे संबंधित है? तो ई डी आई जो होती है वो कंपनी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाईफाई के पासवर्ड की मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है? तो आपको पता होना चाहिए मिनिमम लेंथ जो होती है वाईफाई के पासवर्ड की वो आठ होती है, और मैक्सिमम लेंथ अगर आप कितना लंबा पासवर्ड आप अपने वाईफाई पर लगा सकते हैं, ये इसका राइट आंसर है तिरसठ कैरेक्टर, यानी आप तिरसठ कैरेक्टर लंबा पासवर्ड लगा सकते हैं और कम से कम आठ कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बैंक का एरिया सबसे बड़ा है? तो आपको पता होगा S B I, State Bank of India. State Bank of India का एरिया सबसे बड़ा है। भारत में सबसे ज़्यादा ब्रांच एस बी आई बैंक की हैं। ये सवाल भी ट्रिपल सी में पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा ब्रांच किस बैंक की हैं, तो State Bank of India. Next question दोस्तों, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है? तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होती है आपको पता होगा, ये एक सिक्योर लेन देन का माध्यम है जिसमें बिटकॉइन में लेन देन किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी होगा, वो सी होगा, सॉरी। अगला क्वेश्चन है, डायनामिक रैम यानी डी रैम और स्टैटिक रैम यानी एस रैम से धीमी होती है। यस, डी रैम वाकई एस रैम से धीमी होती है। पहले के समय में हमारे कंप्यूटर में डी रैम यूज़ की जाती थी जिनको बार-बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती थी। तो अब जो यूज़ हो रही है वो एस रैम हो रही है। आजकल के जो नई टेक्नोलॉजी के कंप्यूटर्स हैं उन पे कंप्यूटर को बार-बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, इसलिए इसका सही आंसर ट्रू है क्योंकि डी रैम एस रैम से धीमी होती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को सी प्लस प्लस में लिखा गया है? नहीं, सी लैंग्वेज में लिखा गया है एंड और भी दो चार लैंग्वेजों का यूज किया गया है। अगला क्वेश्चन, असेंबली भाषा मशीन पर निर्भर नहीं होती? नो, असेंबली भाषा मशीन पर निर्भर होती है। इसका राइट आंसर फॉल्स हो जाएगा क्योंकि नहीं लिखा है इन्होंने इसमें, क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है।
इंटरनेशनल पेमेंट ट्रांसफ़र किसके द्वारा होता है? तो आपको पता होगा इंटरनेशनल पेमेंट स्विफ्ट के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, इंस्टाग्राम पर क्या शेयर किया जा सकता है? तो आपको पता होगा इंस्टाग्राम पर वीडियो भी शेयर की जा सकती हैं, फोटो भी शेयर किया जा सकता है, लेकिन इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा, ए बी दोनों हैं। स्मार्टफोन में कौन सा ऑपरेटिंग, स्मार्टफोन में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है। आपके पास, मेरे पास, ज़्यादातर लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन होता है। एंड्रॉयड को आईओएस कहा जाता है, यानी ऑपरेटिंग ओ सॉरी ओएस कहा जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। तो हमारे मोबाइलों में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ किया गया है। तो ये तीस क्वेश्चंस हमारे जो हमने आज डिस्कस किए हैं। आने वाले वीडियो में इस जैसे ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको देखने को मिलने वाली हैं। इस प्लेलिस्ट में जाइए, आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में ट्रिपल सी से रिलेटेड, ओ लेवल से रिलेटेड और कंप्यूटर के सभी एग्ज़ाम से रिलेटेड बहुत ही अहम, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। क्योंकि मैं क्वेश्चंस बनाते टाइम बहुत एहतियात करता हूँ, क्वेश्चंस को ढूंढ ढूंढ के लेके आता हूँ, आपके लिए मेहनत करता हूँ और बिल्कुल फ्री करता हूँ, आपसे कोई कॉस्ट। और दूसरी चीज़, सबसे अच्छी चीज़ है, मैं आपको ये पीडीएफ बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराऊंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको फ्री में पीडीएफ दी जाएंगी। मैं बिल्कुल आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो सके।